Friends, welcome to my channel home enrich by Neelu. आज मैं F5 error जो कि dishwasher में बहुत कॉमनली आता है उसके बारे में बता रही हूँ। मेरे भी dishwasher में ये तीन बार ये कंप्लेंट आ चुकी है F5 error की, पर मैंने फ़र्स्ट टाइम मुझे पता नहीं था तो मैंने उसके लिए टेक्नीशियन को बुलाया था। इसके बाद जब भी मेरे को F5 error आता है तो मैं खुद से रिज़ॉल्व करती हूँ। तो देखते हैं किस तरह से रिज़ॉल्व किया जाता है। तो ये F5 error है, तो सबसे पहले तो आप स्विच ऑफ कर दें जैसे ये F5 error आए। तो मैंने स्विच ऑफ कर दिया है, फिर स्विच ऑन करें तो नॉर्मल मोड में आ जाता है आपका dishwasher. अब आप प्री वॉश मतलब सबसे स्मॉल जो प्रोग्राम है आपके dishwasher में उसको ऑन करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि dishwasher में से पानी ड्रेन हो रहा है कि नहीं। और अगर वो अच्छे से ड्रेन हो रहा है तो हो सकता है कि आपके dishwasher में प्रॉब्लम नहीं हो। अगर फिर भी प्री वॉश में भी देख रहे हैं कि F5 error आ रहा है तो हो सकता है आपके dishwasher में थोड़ी सी टेक्निकल प्रॉब्लम हो। तो देखिए, मैंने प्री वॉश रखा था, अराउंड टू मिनट्स का ही प्रोग्राम अब बचा है। तो सबसे पहले तो मैंने ड्रेन पाइप जो भी एक एक्सटेंशन मैंने लगा, लगाई हुई थी dishwasher पे, तो सबसे पहले वो निकाल दी है। तो अगर आप ड्रेन पाइप से अटैच्ड कोई भी अलग पाइप dishwasher के ड्रेन पाइप से अटैच कर रहे हैं तो मेक श्योर करें कि वो इमीडिएटली निकाल दें जब आपका F5 error आ रहा हो। तो देखिए, ये F5 error आया तो था, पर जब मैंने इसको प्री वॉश पे रखा तो नॉर्मली वाटर ड्रेन हो रहा है dishwasher के अंदर से, बहुत ही स्मूथली आ रहा है। देखिए, किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं है। तो और ज़ीरो पे आ गया है और dishwasher, तो किसी भी तरह का dishwasher में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब हम ओपन करके देखेंगे, पर क्योंकि dishwasher बहुत ही बीच में ही F5 error आ गया था प्रोग्राम के बीच में, तो यूटेंसिल्स अच्छे से वॉश नहीं हुए हैं इस वाले प्रोग्राम में। मैं आपको ये भी दिखाऊंगी, थोड़े बहुत रेसिड्यूज़, फूड रेसिड्यूज़ रह गए हैं इस dishwasher में, आप देख सकते हैं इस वॉशिंग में। अदर तो आप देख सकते हैं बॉटल बहुत ही अच्छे से धुला हुआ है। फिर भी हम एक बार चेक कर लेंगे कि कहीं ड्रेन में, ड्रेन वाले फ़िल्टर में कहीं पर कुछ फूड रेसिड्यूज़ तो नहीं है। देखिए, बहुत हद तक क्लीन है। इसको हम एक बार फिर से वॉश कर लेंगे मेक श्योर करने के लिए कि किसी भी तरह का ड्रेन में ब्लॉकेज तो नहीं है। आप देख सकते हैं यूटेंसिल्स भी से जब मैंने प्री वॉश किया तो बहुत हद तक अच्छे साफ़ आए हैं, पर कंपैरेटिवली जब प्रोग्राम फुल रन होता है उसके कंपैरिजन में जो बर्तन हैं उतने साफ़ नहीं निकले हैं। फिर भी हम कभी-कभी एडजस्ट हो सकते हैं। तो देखते हैं इडली का जो साँचा है कैसे आया है। इडली का साँचा बहुत अच्छे से आता है, पर देख सकते हैं थोड़ा बहुत फूड रेसिड्यू रह गया है। ये इसलिए क्योंकि प्रोग्राम जो था बीच में एफ एरर के वजह से ब्लॉक हो गया था। तो हम नेक्स्ट डे भी एक बार वॉश करके देखेंगे कि अगर इन केस कोई प्रॉब्लम है। तो ये नेक्स्ट डे की मैं लोडिंग दिखा रही हूँ। मैंने नेक्स्ट डे फिर से लोड किया था dishwasher को और हम डिटर्जेंट बहुत कम डालेंगे। आपको ये देखना है कि डिटर्जेंट जो है एक टेबल स्पून नहीं डालना है, it should be half a tablespoon. Dishwasher के लिए ज़्यादा डिटर्जेंट नहीं डाला जाता है। अगर डिटर्जेंट आप बहुत ज़्यादा डालते हैं तो भी बहुत ज़्यादा फोम प्रोड्यूस होती है और सर्फ प्रोड्यूस होगा, उसके वजह से जो झाग होती है उसके वजह से भी dishwasher में F5 एरर आता है। तो F5 एरर के दो कारण हैं। एक तो ड्रेन अच्छे से नहीं हो रहा है, क्योंकि ड्रेन पाइप में कभी-कभी जब आपने एक्सटेंशन लगाई होती है तो उसमें पानी रह जाता है और उसको dishwasher फिर से पीछे को खींच लेता है। तो इसके वजह से एक रीज़न है dishwasher में F5 एरर आता है और दूसरा रीज़न है कि आप बहुत ज़्यादा डिटर्जेंट डाल रहे हैं। तो मेक श्योर करें अगर आप वन टेबल स्पून डाल रहे हैं तो हाफ अ टेबल स्पून ही डालें dishwasher में, वो सफिशेंट होता है। बस आपको ये मेक श्योर करना है कि आपने सॉल्ट और रिंसेट जो है उसकी क्वांटिटी हमेशा अच्छे से अपने dishwasher में रखनी है। इसके अलावा आप देखिए ये सेकेंड डे का वॉश है, मैं दिखा रही हूँ। अब ये ड्राई मोड में आ गया है। मैंने 50 मिनट्स का प्रोग्राम लगाया था, सिर्फ वन मिनट का जो है ड्राई मोड है। तो देखते हैं कि अभी देखिए इस वॉश में हमने 50 मिनट्स वॉश किया था, फिर भी dishwasher में किसी तरह का F5 एरर नहीं आया है। तो आप हमेशा चेक कीजिए टेक्नीशियन को बुलाने से पहले एक बार प्री वॉश कीजिए। प्री वॉश में F5 एरर नहीं दिखता है तो भी हो सकता है कि आपका dishwasher नॉर्मल हो, और अदरवाइज़ आपको लगता है कि आप dishwasher को एक बार फिर से चेक करना चाहते हैं तो अगले दिन फिर से यूटेंसिल ऐड करें, लोड करें और उसको एक बड़े प्रोग्राम को सेट करें और देखें कि F5 एरर आ रहा है कि नहीं। अगर स्टिल आप ये सब प्रिकॉशंस लेने के बाद भी आपका F5 एरर आ रहा है तो इसका मतलब है ये है कि आपके यूनिट में, dishwasher यूनिट में कोई टेक्निकल एरर है। तो आप ये चीज़ें खुद से रिजॉल्व करने की कोशिश नहीं करें और टेक्नीशियन को बुलाएं, क्योंकि उनको पता होता है कि इस चीज़ को कैसे डील करना है। तो देखिए अब ज़ीरो पे आ गया है। तो अगले दिन का है ये वॉश मैं दिखा रही हूँ। और इस बार जो है dishwasher में जो यूटेंसिल्स हैं काफ़ी अच्छे से वॉश हुए हैं कंपैरेटिवली जब मैंने पहले वाले प्रोग्राम फ्री प्री वॉश प्रोग्राम में डाला था, तो हम देख सकते हैं कि dishwasher में किसी भी तरह का कोई फॉल्ट नहीं है और वह नॉर्मली चल रहा है। तो इस तरह की सिचुएशन में आपको ज़रूरी नहीं है कि आप टेक्नीशियन को बुलाएं, क्योंकि आपके dishwasher में कोई भी इशू नहीं है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो बिल्कुल पसंद आया होगा, क्योंकि ये एरर मैंने भी फेस किया है, F5 error. तो thank you so much for watching.